साइबर सिटी गुरुगराम के सदर बाजार के वैपारियों में उस वक्त हड़कम बच गया जब नगर निगम की टीम बाजार पहुँचकर आतिक्रमन करने वाले दुकंदारों की दुकानों को सील कर दिया गुरुगराम के सदर बाजार में वैपारियों को अतिक्रमन करना इतना भारी पढ़ने वाला है यह शायद किसी ने भी सोचा ना था दरसल सुबह पांच बजे नगर निगम की टीमों ने सदर बाजार इलाके में सौ से ज्यादा दुकानों को सील कर दिया इसके लिए नगर निगम की टीम पूरी तयारी के साथ मौके पर पहुँची थी तस्वीरों में आप साथ तौर से देख सकते हैं कि कैसे नगर निगम के अधिकारियों ने सदर बाजार की नामी गिरामी दुकानों पर ताला चड़ दिया कि अधिक गश्यार के बारा एक बज़े फोन आगया की कमेटी ने सील करनी है दो डाई बज़े से जाग रहे हैं तो बजार में आया है परशान हो रहे हैं यांके और भुत नजाज हो रहा है सब दुकंदारों के ताथ बजाट पर चाट वादी हैं पिचासी दुकाने ये दो चार जार के हैं उल्टी सीधी कम्पलेने दे के आते कमेटी में और यह ऐसी सीलिंग बाजी हो रही है ऐसे फुज कमाई ही नहीं है कि पचास जार की सील करके हम दुबंदार दे सकें वहीं इस मामले में सदर बाजार के व्यापारियों ने आरूप लगाया है कि गलत कारवाई करते हुए प्रशासन ने उनकी दुकानों को सील किया है दुकानदारों का अरूप है कि निगमादिकारियों को पैसा न देने की अवज में ये कारवाई की गई है जिस से अब उन्होंने मामले में उचित कारवाई की मांगी है अफो देटा हैं दरसल सदर बाजार इलाके में अतिक्रमन को लेकर नगर निगम ने पकाईदा वीडियोग्राफि करवाई थी जिसमें 100 से ज्यादा शॉप कीपर्स ऐसे पाए गए जिनकी वजह से सदर बाजार इलाके में अतिक्रमन को बढ़ावा दिया जा रहा था और इसी को लेकर सुभै से निगम की सीलिंग अभियान में सौ से जादा दुकानों को सील किया गया नगर निगम द्वारा इस कारवाई से सदर बाजार के वैपारी नाराज है और वो नगर निगम पर ही गलत आरूप लगा रहे हैं हाला कि नगर निगम की तरफ से इस मामले को लेकर अभिप्रतिक्रिया आना बाकी है कर दो